नमस्कार दोस्तों, Kaise hai aap log? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज का जो वीडियो निकल के आ रहा है वो उत्तर प्रदेश यानी सरकार से निकल के आ रहा है। इसमें 69,000 शिक्षक भर्ती पे जो रोक लगाया हुआ था, high court का फैसला उस पर आ गया है। High court ने सख्त दिशा निर्देश देते हुए कहा है कि बहाली की प्रक्रिया 7 दिनों के अंदर पूरी होनी चाहिए। इस पे यूपी गवर्नमेंट ने अपना काम शुरू कर दिया है आज से। तो चलिए इसी के बारे में हम आज बात करने वाले हैं आपसे। चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो hey guys, I am Samir and must welcome all of you on my youtube channel Digital Power. दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दे। इससे फ़ायदा ये होगा कि जैसे ही कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन या वीडियो आपके लिए हम लेके आएंगे आपके पास पहुंचेगा फास्ट एंड फ्री। तो देर न करते हुए आपको ले चलते हैं आज की न्यूज़ पे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, मैं आ चुका हूं। देखिए, शिक्षकों की भर्ती एक हफ्ते में पूरी होगी, ऐसा योगी सरकार ने बोला है कि पूरी प्रक्रिया एक हफ्ते के अंदर पूरा कर दिया जाएगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने निर्देश दिया है कि 69,000 शिक्षक भर्ती में एक हफ्ते में सही प्रक्रियाएं कर पूरी करके नियुक्ति पत्र जारी किया जाएगा। यानी जितनी भी प्रक्रिया है एक हफ्ते के अंदर पूरी करके आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो ज्वाइनिंग लेटर आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ऐसा यूपी गवर्नमेंट का दावा है। उसके बाद इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, उन्होंने कहा कि उच्च न्यायालय के निर्णय में निर्णय से देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे उच्च न्यायालय के निर्णय से 69,000 शिक्षकों की भर्ती का मार्ग प्रशस्त हुआ है। यानी जो 69,000 जो शिक्षक की भर्ती होने वाली थी और उस पर अड़चने थी कि गड़बड़ी है, ये गड़बड़ी है, बहुत सारी गड़बड़ियाँ निकल के आ रही थी, उसका रास्ता बिल्कुल साफ हो चुका है। यानी कोर्ट ने पूरी फैसला suna diya है। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, इससे प्रदेश के विद्यालयों को योग्य शिक्षक मिलेंगे। यानी जैसे ही भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाती है पूरे देश में शिक्षकों की कमी नहीं रहेगी और इससे शिक्षा विभाग के तरफ ने एक बड़ी कदम साबित करने की ओर प्रस्थान कर रही है। उसके बाद ही देख लेते हैं, राज्य सरकार द्वारा का पक्ष और रणनीति सही थी, ऐसा कोर्ट ने कहा है कि जो राज्य सरकार की जो रणनीति थी और पक्ष थी वो बिल्कुल सही थी। एक हफ्ता, एक सप्ताह में प्रक्रिया पूरी कर सभी को नियुक्ति पत्र जारी करने के लिए निर्देश दिए जा चुके हैं। ऐसा कोर्ट ने कहा है कि जितनी भी प्रक्रिया हो एक हफ्ते यानी 7 दिनों के अंदर पूरी प्रक्रिया को पूरी कर लेना है। तो ऐसा यूपी गवर्नमेंट ने भी कर रही है, प्रक्रिया शुरू कर दी है। दूसरी तरफ परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के लिए शासन को प्रस्ताव भेज दिया है। यानी जो प्राधिकारी हैं शिक्षा विभाग के, उन्होंने उन्होंने लिखित परीक्षा जो हुआ था उनहत्तर हज़ार लिखित परीक्षा, यानी उनहत्तर हज़ार जो कैंडिडेटों का लिखित परीक्षा हुआ था, उसका रिजल्ट यानी लिखित परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के लिए दिशा निर्देश दे दिया है, प्रस्ताव भेज दिया है। इस पर देखिएगा फ्रेंड्स, इस शिक्षक भर्ती में पहले लिखित परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जाएगा और उसके बाद उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का शासन आदेश जारी करते हुए समय सारणी जारी की जाएगी। यानी पहले उसका रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट आने के बाद क्या किया जाएगा फ्रेंड्स, जो आपकी शासन आदेश यानी किस जिले में आपको जिला चूज करने का समय दिया जाएगा, अपना जिला समय और सारणी देख सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिएगा फ्रेंड्स, सफल अभ्यर्थियों को अपना पंजीकरण करवा करवाना होगा। यानी जो कैंडिडेट यहाँ पे सफल होते हैं यानी पास कर जाते हैं रिजल्ट आने के बाद, तो उनको पंजीकरण करवाना जरूरी होगा। इसके बाद ऑनलाइन काउंसलिंग होगी और अभ्यर्थियों को विकल्प के तौर पर जिले भरने होंगे। उसके बाद जब ऑनलाइन काउंसलिंग होगी फ्रेंड्स, ऑनलाइन काउंसलिंग होगी, ऑनलाइन काउंसलिंग होने के बाद आपको उसमें अपना चॉइस एंटर करना है। आपको उसमें चॉइस अगर एंटर करते हैं कि आपको किस जिला में, किस डिस्ट्रिक्ट में आपको काम करना है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपको बेटर लगता है। तो दोस्तों देखिएगा, आगे बढ़ते हैं। अभ्यर्थियों को शैक्षिक गुणांक के आधार पर जिलों का आवंटन किया जाएगा और ऑनलाइन नियुक्ति पत्र जारी किया जाएगा। यानी अगर जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, काउंसलिंग आपका पूरा हो जाएगा, उसके बाद आपको ऑनलाइन ज्वाइनिंग लेटर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ ऑनलाइन काउंसलिंग की बात की गई है, तो यहाँ ऑनलाइन काउंसलिंग क्यों की जा रही है, ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखे जा सके और इसका उल्लंघन से बचा जा सके, इसलिए ऑनलाइन काउंसलिंग कराया जा रहा है। तो दोस्तों कैसा रहा न्यूज़, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके और हमारे बीच बिल्कुल कनेक्शन बना रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। Thanks for watching.